हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो देखिए आज के इस लेक्चर में हम सभी कवर जो करने वाले हैं वो करने वाले हैं बिहार का सामान्य ज्ञान को। और बिहार के सामान्य ज्ञान में बहुत सारा चीज़ को कवर करेंगे। कवर करना है कुछ बिहार के परिचय के बारे में जानकारी लेने वाले हैं, उसके बाद बिहार का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है, ये सभी के बारे में पूरा डिटेल्स आपको बताएंगे। सिर्फ आप सभी शुरू से क्लास में अंत तक बने रहिएगा और पूरा क्लास को कवर करके ही जाइएगा आप सभी, क्योंकि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर बिहार में किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट आज का ये टॉपिक रहने वाला है। सबसे पहले आप सभी ये देखिए, पढ़ना आपको क्या है, बिहार का सामान्य ज्ञान। सबसे पहला पॉइंट आप सभी देखिए क्या है कि बिहार भारत का एक क्या है, प्रशासनिक राज्य है। ध्यान दीजिएगा, बिहार क्या है, भारत का एक प्रशासनिक राज्य है जिसकी राजधानी कहाँ पे है, पटना है। तो याद रखिएगा आप सभी, बिहार की राजधानी कहाँ है, पटना है, सभी को पता होंगे। अगला पॉइंट है कि बिहार के उत्तर में नेपाल है, पूर्व में क्या है, पश्चिम बंगाल है, उसके बाद जो कि पश्चिम में क्या है, उत्तर प्रदेश है, और दक्षिण में क्या है, झारखंड है। तो ये चीज़ पे आप सभी गौर कीजिएगा। अगर बिहार का मैप देखिएगा तो बिहार के उत्तर में जो है वो नेपाल, नेपाल क्या है, ये एक देश है, ध्यान रखिएगा। पश्चिम में क्या है, तो पश्चिम में आपका आ जाएंगे आ, उत्तर प्रदेश आ जाएंगे, यूपी, उसके बाद क्या है, पूर्व में पश्चिम बंगाल है, ध्यान रखिएगा, और उसके बाद दक्षिण में क्या है, झारखंड है बिहार का। तो याद रखिएगा आप सभी ये पॉइंट को, जो कि पेपर में पूछा जाता है। अगला पॉइंट है कि राज्य का कुल क्षेत्रफल जो है फ्रेंड वो कितना है, चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। तो राज्य का कुल क्षेत्रफल कितना है, बिहार राज्य का कुल क्षेत्रफल, बिहार राज्य का कुल क्षेत्रफल चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। क्षेत्रफल की दृष्टि से इसका देश में स्थान, यानी कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में जो बिहार का स्थान है वो कितना है, बारहवां स्थान पे आता है, ध्यान रखिएगा। यानी कि देश में इसका क्षेत्रफल की दृष्टि से बारहवां स्थान है, पर जनसंख्या की दृष्टि से तीसरा स्थान पे आता है। क्षेत्रफल में बारहवां स्थान, जनसंख्या में तीसरा स्थान पे आता है। तीसरा सबसे बड़ा जनसंख्या वाला राज्य है बिहार, और जनसंख्या घनत्व में प्रथम स्थान पे आता है बिहार। अगला पॉइंट है कि बिहार की राजभाषा क्या है, हिंदी है, ध्यान रखिएगा। बिहार की राजभाषा क्या है, हिंदी है, जबकि उर्दू क्या है, इसकी द्वितीय राजभाषा है। तो हिंदी जो है फ्रेंड, हिंदी जो है ये क्या है, बिहार की दूसरी सॉरी प्रथम राजभाषा है, और दूसरी राजभाषा क्या है, उर्दू है। तो ये दोनों पॉइंट पे आप सभी गौर कीजिएगा। अगला पॉइंट देख लीजिए क्या है कि बिहार का ऐतिहासिक नाम क्या था, मगध था। बिहार का ऐतिहासिक नाम मगध था, और मगध का संस्थापक किसे माना जाता है, बिंबिसार को माना जाता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। देखिए बिहार की राजधानी कहाँ है, पटना है। पहले इसकी जो राजधानी हुआ करती थी फ्रेंड वो पाटलिपुत्र हुआ करती थी, कुसुमपुर हुआ करती थी, पुष्पपुर हुआ करती थी, अजीमाबाद हुआ करती थी, इसके नाम से विख्यात था, ध्यान रखिएगा। पाटलिपुत्र, कुसुमपुर, पुष्पपुर, अजीमाबाद के नाम से विख्यात था, ध्यान रखिएगा बिहार की राजधानी। अगला पॉइंट देख लीजिए। अगला पॉइंट है कि बिहार राज्य को जो है कि नौ प्रमंडल तथा अड़तीस मंडल जिले में बांटा हुआ है, ध्यान रखिएगा आप सभी।
जिसमें कि जिलों में क्रमशः जो है फ्रेंड वो 101 क्या है अनुमंडलों की संख्या है, 534 प्रखंडों की संख्या है, 8471 क्या है पंचायतों की संख्या है और 45,103 गांवों में बांटा गया है, ध्यान रखिएगा। यानी कि अगर अनुमंडल की बात किया जाए तो कितना है 101 अनुमंडल है। प्रखंडों की बात किया जाए तो 534 प्रखंड है बिहार में और पंचायत कितना है 8471 पंचायत है और गांव की संख्या कितना है तो 45,103 गांव है, ध्यान रखिएगा आप सभी। ये प्रश्न पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा आप सभी, याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा कॉपी में आप सभी। अगला पॉइंट है कि प्राचीन काल में बिहार को मगध प्रदेश के नाम से जाना जाता था, यानी कि प्राचीन समय में बिहार को किस नाम से जाना जाता था, मगध के नाम से जाना जाता था। और मगध का संस्थापक किसे माना जाता है तो बिंबिसार को। अगला पॉइंट है कि भगवान बुद्ध को बिहार के बोध गया नाम स्थान पर क्या हुआ था, ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ध्यान रखिएगा। तो गौतम बुद्ध को जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी कहाँ पे हुआ था, बोध गया में हुआ था, फल्गु नदी के तट पर, ध्यान रखिएगा। या निरंजना नदी भी कहते हैं, याद रखिएगा आप सभी। अगर गौतम बुद्ध से संबंधित तथ्य को याद रखना है तो रख लीजिएगा आप सभी। ज्ञान की प्राप्ति बोध गया में हुआ था। प्रथम उपदेश कहाँ पे दिया था, सारनाथ में दिया था। जन्म कहाँ हुआ था, लुम्बिनी में हुआ था जो नेपाल में पड़ता है। सबसे अधिक उपदेश कहाँ दिया था, श्रावस्ती में सबसे अधिक उपदेश दिया था, ध्यान रखिएगा आप सभी। कभी कभी पूछा जाता है इसकी मृत्यु कहाँ हुई थी, तो याद रखिएगा कुशीनगर में इसकी मृत्यु हुई थी। अगला पॉइंट है कि सम्राट कुमार गुप्त प्रथम गुप्त काल के प्रयासों से नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी फ्रेंड। तो यहाँ इस पॉइंट को आपसे याद रखिएगा कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना जो की गई थी वो किसके द्वारा की गई थी, कुमार गुप्त के द्वारा की गई थी, जो कि बिहार में स्थित है। और ये प्राचीन काल का सबसे महान विश्वविद्यालय में से एक था, जहां पर सर्वश्रेष्ठ बौद्धिक शिक्षा केंद्र के रूप में चर्चित था, यानी कि बौद्ध शिक्षा केंद्र के रूप में चर्चित था और बहुत दूर से यहां पर आदमी जो है कि शिक्षा लेने के लिए आया करते थे। अगला पॉइंट है कि बिहार में सबसे प्रथम प्रसिद्ध विदेशी यात्री जो है वो मेगास्थनीज आए हुए थे। देखिए मेगास्थनीज जो है कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए हुए थे। ये सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। मेगास्थनीज कौन था? सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे। इसके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी, इंडिका नामक पुस्तक लिखी गई थी, ध्यान रखिएगा आप सभी, जिसमें कि मौर्य साम्राज्य के बारे में बताया गया था। अगला पॉइंट है कि बिहार में 1860 से बासठ में शुरू होने वाली प्रथम रेलवे का नाम था, क्या था? ईस्ट इंडियन रेलवे था, ध्यान रखिएगा। जब बिहार में 1860 से बासठ में रेल शुरू किया गया था तो उस रेल का नाम था ईस्ट इंडियन रेलवे। अगला पॉइंट है कि बिहार का सर्वाधिक प्राचीन संग्रहालय पटना संग्रहालय की स्थापना जो है फ्रेंड वो 1915 में हुई थी। तो ध्यान रखिएगा पटना संग्रहालय की स्थापना कब हुई थी? 1915 ईस्वी में हुई थी, जिसका उद्घाटन अप्रैल 1917 में हुआ था, ध्यान रखिएगा 1917 ईस्वी में किया गया था। किसके द्वारा? बिहार उड़ीसा के गवर्नर एडवर्ड गेट ने किया था।
तो किसने किया था? एंड वर्ड गेट के द्वारा किया गया था पटना संग्रहालय का उद्घाटन, ध्यान रखिएगा, जो कि बिहार उड़ीसा का गवर्नर था उस समय का। अगला पॉइंट पे ध्यान दीजिएगा आप सभी कि राजेंद्र प्रसाद की तैयार रूपरेखा के अनुसार बिहार में सर्वप्रथम चंपारण एवं सारण में 6 अप्रैल 1930 को नमक सत्याग्रह की शुरुआत हुई थी, ध्यान रखिएगा। देखिए भारत में नमक सत्याग्रह की शुरुआत किसने की थी? महात्मा गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया था, 1930 में ही किया गया था, ध्यान रखिएगा, नमक कानून तोड़ा था। पर बिहार की बात किया जाए तो राजेंद्र प्रसाद की रूपरेखा में किया गया था, ध्यान रखिएगा, कहाँ पे? चंपारण एवं सारण में किया गया था 6 अप्रैल 1930 को नमक सत्याग्रह की शुरुआत। अगला पॉइंट देखिए फ्रेंड, अगला पॉइंट ये है कि बिहार में वर्ष 1934 में सबसे बड़ा भूकंप आया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा आप सभी, बिहार में 1934 में सबसे बड़ा भूकंप आया था। अगला पॉइंट है कि बिहार की मुख्य चित्रकला शैलियों में मधुबनी पेंटिंग, पटना कमल शैली, मंजूसा चित्र शैली, ये सभी क्या है, सर्वाधिक उल्लेखनीय हैं बिहार की चित्रकला शैलियों में से। तो ध्यान रखिएगा बिहार की चित्रकला शैली में सर्वाधिक उल्लेखनीय चित्रकला शैली कौन सी है? मधुबनी पेंटिंग, कई बार पूछा भी गया है प्रश्न, ध्यान रखिएगा आप सभी। उसके बाद पटना कमल शैली, उसके बाद मंजूसा चित्र शैली है। अगला पॉइंट पे ध्यान दीजिएगा आप सभी कि बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? श्री कृष्ण सिंह एवं प्रथम राज्यपाल कौन थे? जयराम दास दौलत राम थे। तो याद रखिएगा आप सभी, श्री कृष्ण सिंह जो थे वो बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री थे और राज्यपाल कौन थे प्रथम? तो जयराम दास दौलत राम थे। कुछ इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है जिसे आप सभी को नोट कर लेना है कॉपी में, और आने वाला समय में बिल्कुल आपको टॉपिक वाइज ये सारा चीज कवर करवा दिया जाएगा बिहार का, ताकि आप बिहार के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये काफ़ी मदद करे। अगला पॉइंट पे ध्यान दीजिएगा, बिहार का शोक जो कहा जाता है कोसी नदी को कहा जाता है। कई बार क्वेश्चन पूछा है बिहार में, ध्यान रखिएगा कि बिहार का शोक किसे कहा जाता है? कोसी नदी को कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। अगला पॉइंट पे ध्यान दीजिएगा, बिहार राज्य में सर्वप्रथम इलाहाबाद बैंक की स्थापना हुई थी। ध्यान रखिएगा, अगर ये क्वेश्चन पूछे जाए कि बिहार में सबसे पहले किस बैंक की स्थापना हुई थी तो इलाहाबाद बैंक की स्थापना की गई थी। पर आज जो कि सर्वाधिक शाखाएं वाला बैंक जो है वो भारतीय स्टेट बैंक है, यानी एसबीआई का बिहार में सबसे अधिक शाखा है। बिहार तो है ही, पर भारत में भी सबसे अधिक शाखाएं वाला बैंक जो है भारतीय स्टेट बैंक ही है। भारतीय स्टेट बैंक का सबसे अधिक शाखा है भारत में। अगला पॉइंट देखिए, पटना उच्च न्यायालय का प्रथम मुख्य न्यायाधीश सर सैयद फजल अली थे। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, पटना उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो सर सैयद फजल अली थे। अगला पॉइंट देखिए, बिहार के सबसे प्राचीन नहर कौन सी है? सोन नहर है। बिहार का सबसे प्राचीन नहर सोन नहर। अगला पॉइंट है, बिहार में सबसे अधिक बोली जाने वाली क्षेत्रीय भाषा क्या है फ्रेंड? तो मैथिली है। बिहार में सबसे अधिक कौन सी क्षेत्रीय भाषा बोली जाती है? तो मैथिली बोली जाती है। देखिए भाषा पे आप सभी ध्यान रखिएगा, अगर बिहार बिहार की राजकीय भाषा बोला जाए तो हिंदी हो जाएंगे। बिहार की राजकीय भाषा हिंदी, उसके बाद क्या है दूसरा उर्दू, उर्दू दूसरा है, और सबसे अधिक क्षेत्रीय भाषा की बात किया जाए तो वो मैथिली है। अगला पॉइंट देखिए, बिहार में प्रथम रेलवे लाइन का निर्माण मुगल सराय से कोलकाता के बीच हुआ था। ध्यान रखिएगा, बिहार में प्रथम रेलवे लाइन का निर्माण जो हुआ था मुगल सराय से कोलकाता के बीच में। अगला है, बिहार में सर्वाधिक क्षेत्र में बोई जाने वाली फसल क्या है? धान। तो यानी सबसे अधिक धान उपजाया जाता है बिहार में। अगला पॉइंट है कि बिहार की जलवायु मानसूनी और आर्द्र पर पर्णपाती वन पाए जाते हैं। तो यहाँ पे आप सभी गौर कीजिएगा कि अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए आप सभी से कि बिहार में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है, तो ध्यान रखिएगा आप सभी बिहार में मानसूनी जलवायु पाई जाती है। नोट कीजिएगा, बिहार की जलवायु किस प्रकार की है? मानसूनी जलवायु है। और क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि वन किस प्रकार के पाया जाता है बिहार में, तो आर्द्र पर्णपाती वन पाए जाते हैं बिहार में। किस प्रकार का वन? आर्द्र पर्णपाती वन पाए जाते हैं बिहार में। और जलवायु किस प्रकार की है? मानसूनी जलवायु है। अगला पॉइंट देख लीजिए, बिहार राज्य का सबसे पुराना उद्योग क्या है? चीनी है। चीनी बिहार का सबसे पुराना उद्योग है। अगला पॉइंट है कि संविधान की धारा 170 के तहत बिहार में विधानसभा का गठन किया गया, जो 1973 ईस्वी में स्वतंत्र रूप से अस्तित्व में आया था। तो बिहार में विधानसभा का गठन तो किस धारा के तहत किया गया था? धारा 170 के तहत किया गया था, ध्यान रखिएगा। और ये स्वतंत्र रूप से अस्तित्व में कब आया था? 1973 में आया था। अगला पॉइंट है, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना 1916 में हुई थी। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? 1916 में। वहां पे क्वेश्चन क्या पूछे गए थे आप सभी से, पटना संग्रहालय की स्थापना कब हुई थी? तो वो 1915 में हुआ था। पर यहाँ उच्च न्यायालय की बात किया जाए तो 16 इसका राइट आंसर होंगे। अगला पॉइंट देखिए आप सभी, बिहार की बोली को विद्वान ई एम फोस्टर ने बिहारी बोली कहा था। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, बिहार की बोली को विद्वान ई एम फोस्टर ने क्या कहा था? बिहारी बोली कहा था। अगला टॉपिक है बिहार का परिचय, यानी कि बिहार के परिचय से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को कवर करेंगे हम सभी। देखिए, शासकीय नाम क्या था? बिहार था। ध्यान रखिएगा, शासकीय नाम की बात किया जाए तो बिहार था। स्थापना कब हुआ था? 1 अप्रैल 1912 को हुआ था। कई बार स्थापना से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे, ध्यान रखिएगा आप सभी, याद रखिएगा 1 अप्रैल 1912 को। और स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च को हर एक वर्ष स्थापना दिवस मनाया जाता है, जिसे हम सभी बिहार दिवस भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा। तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं कि बिहार दिवस कब मनाया जाता है, तो 22 मार्च को मनाया जाता है। बिहार की राजधानी पटना है। उच्च न्यायालय बिहार का कहाँ पे है? पटना में ही है, ध्यान रखिएगा आप सभी। राजकीय भाषा क्या है? हिंदी है। द्वितीय राजकीय भाषा उर्दू है। अन्य राजकीय भाषा की बात किया जाए तो मैथिली, भोजपुरी, मगही, बज्जिका तथा अंगिका है, ध्यान रखिएगा आप सभी, ये अन्य भाषाएं हैं बिहार की।
अगला टॉपिक है राजकीय चिन्ह, यानी कि राज्य का प्रतीक चिन्ह के बारे में हम सभी कवर करेंगे, जो कि बिहार का प्रतीक चिन्ह है। तो यहाँ आप सभी ध्यान दीजिएगा, राजकीय पशु क्या है? बैल है। तो बिहार का जो राजकीय पशु है फ्रेंड वो बैल है। राजकीय पक्षी की बात किया जाए तो गौरैया राजकीय पक्षी है बिहार का। उसके बाद देखिए राजकीय पुष्प क्या है? गेंदा फूल। गेंदा फूल बिहार का राजकीय पुष्प है। और भारत का क्या है? तो वो कमल है। राजकीय वृक्ष की बात किया जाए तो पीपल है, ध्यान रखिएगा आप सभी, पीपल बिहार का राजकीय वृक्ष है। राजकीय चिन्ह क्या है? तो बोधि वृक्ष है। बोधि वृक्ष जहां पर गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ध्यान रखिएगा, जिसके नीचे में। राजकीय मछली क्या है? मांगूर, देसी मांगूर जो है फ्रेंड ये बिहार की राजकीय मछली है। अगला पॉइंट है कि राजकीय मेघा दिवस मनाया जाता है 30 दिसंबर को। तो राजकीय मेघा दिवस जो मनाया जाता है वो 30 दिसंबर को मनाया जाता है। अगला है कि राज्य का महापर्व क्या है? छठ। तो बिहार का सबसे बड़ा पर्व जो है वो छठ है। अगला पॉइंट है कि सर्वोच्च शिखर जो है वो बिहार का कौन सा है? सोमेश्वर शिखर सबसे सर्वोच्च शिखर है और जिसकी ऊंचाई कितना है? 874 मीटर है। अगला पॉइंट है कि बिहार का शोक कौन सी है? आ, कोसी नदी को बिहार का शोक भी कहा जाता है फ्रेंड। तो चलिए आज कितना ही। आज के इस लेक्चर में हम सभी बिहार के कुछ सामान्य ज्ञान को कवर किए, उसके बाद बिहार के परिचय से संबंधित कुछ प्रश्नों को कवर किए, उसके बाद जो है कि इसका राजकीय चिन्ह के बारे में कवर किए। तो हमें उम्मीद है कि आप सभी सारा चीज को समझ चुके होंगे। तो चलिए आज के ये वीडियो कैसा लगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज के वीडियो अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। देखिए बिल्कुल बिहार का टॉपिक वाइज आपको क्लास कवर करवाया जाएगा बिल्कुल इसी प्रकार से, तो आपसे मेरे साथ जुड़िए और सारा चीज़ को कवर कर लीजिए, क्योंकि बिहार से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, तो इसे आपसे बेहतर तरीके से जरूर कवर कर लीजिएगा। जो चैनल से नहीं जुड़े हुए चैनल से जुड़िए, घंटी को प्रेस कर लीजिए और आप सभी मोबाइल एप्लीकेशन से जरूर जुड़ जाइएगा। जो भी अभी बिहार पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं या बिहार एस एस सी की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके कोर्स से ज्वाइन कर सकते हैं, सारा चीज़ आपको मिल जाएंगे। देखिए अभी जो है कि बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए और बिहार एस एस सी के लिए स्पेशल जो कि एक ई बुक लॉन्च किया गया है। अगर आप सभी अगर आप सभी डाउनलोड करना चाहते हैं डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे सारा चीज़ का। जितना भी ई बुक होगा आप सभी को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सारे सेलेक्टेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया हुआ है ई बुक में, तो आप सभी जरूर ई बुक को डाउनलोड कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा आप सभी। जय हिंद।